kalpant Navratri mahotsav में सभी साधकों का स्वागत है। सभी को प्रणाम। ओम। आज की साधना के लिए किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएं। किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएं। आंखें कोमलता से बंद, हाथों को ज्ञान मुद्रा में रखें। कमर गर्दन सीधी और सहज हो जाएं। सहज श्वासों के साथ जो श्वास अंदर जा रहा है, जो श्वास बाहर आ रहा है, उन श्वासों के साथ सहज होते जाना है, सहज होते जाना है। और एक गहरी शांति में डूबते जाना है। प्रत्येक श्वास के साथ गहरी शांति में, गहरे आनंद में डूबते जाना है।
और जागृत होती हुई ऊर्जा, जागृत होती हुई एनर्जी, शरीर में प्रकट होती हुई संवेदनाएं, तरंगें, जो भी जिस तरह की भी प्रकट हो रही है, उसका एहसास करते हुए गहरी शांति में डूबते जाना है। शरीर को स्थिर रखना है, मन को श्वासों पर लगाना है। ऊर्जा के साथ गहरी शांति में, गहरे आनंद में डूबते जाना है। नवरात्रि का आज चौथा दिन, कुष्मांडा का दिन। वैदिक विज्ञान के अनुसार पदार्थ अपने मूल रूप में वापस आकर फिर से अपनी रचना करता है। ये सृष्टि सीधी रेखा में नहीं चल रही है, बल्कि एक चक्काकार प्रकृति के द्वारा हर वस्तु का नवीनीकरण हो रहा है। नवीनीकरण पुराना खत्म होता जाता है और नया प्रकट होता जाता है। इसी प्रक्रिया को कायाकल्प भी कहते हैं, जो सृष्टि में निरंतर चलता रहता है। नवरात्रि का त्योहार इस चक्र में अपने मन को वापस अपने स्रोत की ओर ले जाने के लिए है। प्रार्थना, मौन, उपवास, ध्यान के माध्यम से साधक अपने सच्चे स्रोत की ओर यात्रा करते हैं। नवरात्रि रात को भी रात्रि कहा जाता है, क्योंकि रात्रि भी नवीनता और ताजगी लाती है। जब पूरा दिन कार्य करके थक जाते हैं, शरीर निस्तेज हो जाता है, उस समय रात्रि हमारे अंदर नवीनता और ताजगी ऊर्जा भर देती है और हमारे अस्तित्व को तीन स्तर पर राहत देती है, स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर। स्थूल शरीर में लगातार कार्य करने से थकावट हो जाती है, दर्द होने लगते हैं और जब रात को सो जाते हैं तो वो थकावट और दर्द खत्म हो जाते हैं। सूक्ष्म शरीर दिन भर हम जितना भी तनाव लेते हैं उस तनाव से नकारात्मक ऊर्जा पैदा होती है और रात्रि उस नकारात्मक ऊर्जा को भी खत्म कर देती है। और कारण शरीर सबसे अंतिम कारण शरीर हमारी नकारात्मकता जब खत्म हो जाती है तो सकारात्मकता बढ़ जाती है और सकारात्मकता बढ़ने से कारण शरीर को भी राहत मिलती है।
तो नवरात्रि में उपवास के द्वारा शरीर विषाक्त पदार्थों से मुक्त हो जाता है। जो भी शरीर के दूषित पदार्थ हैं, जो छह महीने से शरीर में इकट्ठे हुए, वो उपवास के द्वारा निकाल दिए जाते हैं। और उपवास के समय मौन रखने को भी कहा जाता है। मौन के द्वारा हमारे वचनों में शुद्धता आती है। जो मन लगातार चिंता से निरंतर सोचता रहता है, वो धीरे धीरे शांत होने लगता है। और ध्यान की गहराइयों में अपने अस्तित्व की खोज के लिए सातों चक्रों की यात्रा कर साधक आप साक्षात्कार कर लेता है। और नौ दिनों की साधना से अगर सही तरह से की जाए तो जो हमारे नकारात्मक कर्म हैं, नकारात्मक कर्मों के फल हैं, वो भी समाप्त हो जाते हैं। नवरात्रि प्राणों का उत्सव है, जिसके द्वारा महिषासुर अर्थात जड़ता और शुंभ निशुंभ अहंकार और शर्म, मधुकैटभ, राग और द्वेष को नष्ट किया जा सकता है। एक दूसरे से पूर्ण विपरीत हैं, फिर भी एक दूसरे के पूरक हैं। जड़ता, गहरी नकारात्मकता और मनोग्रस्तियाँ, रक्त बीज।
और बिना किसी मतलब के तर्क वितर्क, चंडमुंड, धुंधली दृष्टि, धूम्रलोचन, ये राक्षस हमारे अंदर की भाव हमारे अंदर ही पैदा हैं। जैसे कहा जाता है सभी देवी देवता हमारे अंदर हैं, वो परमात्मा हमारे अंदर है। तो जहाँ सकारात्मक शक्तियां हमारे अंदर हैं, वहाँ ये नकारात्मक शक्तियां भी हमारे अंदर हैं। सारे असुर, सारी नकारात्मक शक्तियां वो भी हमारे अंदर हैं। हमारी प्राण चेतना का स्तर क्या है, हमारे सोचने का व्यवहार क्या है, हमारे समझने का व्यवहार क्या है, हमारे जन्मों के संस्कार क्या हैं, हमारी मान्यताएं क्या हैं, इस जन्म में हम किस रास्ते पर चल रहे हैं, ये सब बातें आपके अंदर सकारात्मकता पैदा होगी या नकारात्मकता, ये प्रकट करती है। अगर सकारात्मक रास्ते पर आगे बढ़े तो देवी देवता प्रकट हो जाते हैं, परमात्मा मिल जाता है। और अगर नकारात्मकता के रास्ते पर आगे बढ़े तो महिषासुर, शुंभ, निशुंभ, मधुकैटभ, रक्तबीज, चंडमुंड और धूम्रलोचन जैसी नकारात्मक ताकतें भी हमारे साथ जागृत हो जाती हैं। परमात्मा ने सब कुछ आपको अपने हाथ में दिया है।
आप चाहें तो जन्मों के नकारात्मक संस्कारों को, जन्मों के नकारात्मक इन राक्षसों को अपने अंदर ही खत्म कर सकते हैं। तो नवरात्रि इन नकारात्मकताओं को खत्म करने के लिए, नकारात्मक राक्षसों को खत्म करने की कथा है। अपने ऊर्जा को, अपनी प्राण शक्ति के स्तर को ऊपर उठाकर हम इस नकारात्मकता से दूर हो सकते हैं और सकारात्मकता को बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए आज चौथी देवी कुष्मांडा की उपासना। जब इस संसार में कुछ नहीं था, केवल शून्य, तब इन्हीं देवी ने ब्रह्मांड की रचना की और इन्हीं देवी को आदि शक्ति, आदि स्वरूपा कहा जाता है। और इनका निवास सूर्यमंडल के भीतर के लोकों में है। वहां निवास कर सकने की क्षमता और शक्ति केवल इन्हीं में है। और इनके शरीर की क्रांति और प्रभाव भी सूर्य के समान ही प्रकाशमान है। इनका तेज और प्रकाश से दसों दिशाएं प्रकाशित हो रही हैं। ब्रह्मांड के समस्त प्राणियों में, समस्त वस्तुओं में इन्हीं के तेज की छाया है। माँ की आठ भुजाएं हैं, इसलिए अष्टभुजा भी कहा जाता है।
इनके हाथों में कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृत कलश, चक्र, गदा और एक हाथ में समस्त सिद्धि सिद्धि को देने वाली जपमाला है। ऐसी देवी का दर्शन, ऐसी देवी की उपासना समस्त शोक को विनाश कर देती है। सभी बीमारियां, सभी रोग मिट जाते हैं। आयु, यश और आरोग्य की वृद्धि होती है। और माँ कुष्मांडा अत्यंत अल्प सेवा से भी प्रसन्न हो जाती हैं। जैसे अगर माँ को प्रसन्न करना हो तो कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, ऐसे ही ये कुष्मांडा इसकी शक्ति को भी प्रसन्न करने के लिए ज़्यादा मेहनत की जरूरत नहीं होती। यदि साधक अपने सच्चे हृदय से अपने आप को समर्पित कर देता है तो ये सहज प्रसन्न हो जाती हैं और परम पद की प्राप्ति होती है। कुछ समय इनकी भक्ति करने के पश्चात ही माँ की कृपा का अनुभव होने लगता है। यह दुख रूप संसार सुखमय आनंदमय बन जाता है। माँ कुष्मांडा की उपासना आदि व्याधियों का नाश कर देती है और सुख समृद्धि उन्नति की ओर ले जाती है। लोक और परलोक की उन्नति चाहने वालों के लिए मुक्ति और मोक्ष को पाने के लिए कुष्मांडा की आराधना करनी चाहिए। तो अश्वजी माँ का स्वरूप को अपने हृदय पटल पर जागृत करने की कोशिश और माँ कुष्मांडा का दर्शन करते हुए मन मंदिर में प्रवेश करें। मन मंदिर में जहाँ समाज शक्तियाँ विराजमान हैं, शक्ति, काली, दुर्गा, सरस्वती, त्रिदेव, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, नवग्रह, माँ की सेवा में लगे भैरवनाथ, हनुमान जी, माँ ज्वाला की ज्योति, वायु रूपी धूप, समस्त देवी देवता, समस्त शक्तियाँ इस मंदिर में जागृत हैं। और समस्त शक्तियों का एहसास, समस्त ऊर्जाओं का एहसास समस्त शक्तियों का एहसास, समस्त ऊर्जाओं का एहसास। और स्वयं भी एक सुंदर से आसन पर विराजमान हैं। चारों तरफ आसन बिछे हुए हैं और सभी साधक वहां विराजमान हैं। समस्त शक्तियों का अनुभव, सबका साक्षी बनना है। दिव्य धूप हवन के लिए रखी है हवन सामग्री। और हवन कुंडों में ज्वाला की ज्योत प्रज्वलित है। सामने रखे हवन कुंडों में ज्वाला की ज्योत को महसूस करें, एहसास करें कि उस ज्योत प्रबल प्रकाश के साथ प्रकाशित हो रही है। और उस हवन कुंड में सबसे पहले गणेश की आहुतियां देंगे ओम गं गणपतये नमः मंत्र से।
ओम गंगणपते नमः स्वाहा। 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 और गणेश के बाद गुरु की शब्दों को गुरु के मंत्र से पांच आहुतियां। ओम अलक्षप स्वरूपी जगते सतु परमात्माय नमः स्वाहा। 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 गुरु के बाद माँ दुर्गा को पांच आहुतियां ओम ह्रीं दुम दुर्गाय नमः से। ओम ह्रीं दुम दुर्गाय नमः स्वाहा। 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 पांच आहुतियां परम शक्ति शिव को ओम नमः शिवाय से। ओम नमः शिवाय स्वाहा। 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 पांच आहुतियां सभी ग्रहों को ओम नवग्रभ्यो नमः स्वाहा से। ओम नवग्रभ्यो नमः स्वाहा। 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 अब ग्यारह आहुतियां ओम ह्रीं ह्रीं क्लीं कुष्मांडाय नमः स्वाहा। ओम ऐं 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 ह्रीं क्लीं कुष्मांडाय नमः स्वाहा।
और अंत में समस्त देवी देवता, ग्राम देवता, पितृ देवता, इष्ट देवता सबके लिए जो भी भूले भटके समस्त देवी देवताओं के लिए ओम श्रवण नमा से आहुतियां देंगे। ओम श्रवण मा स्वाहा, ओम श्रवण मा स्वाहा, ओम श्रवण मा स्वाहा, ओम श्रवण मा स्वाहा, ओम श्रवण मा स्वाहा। हवन को पूर्ण करते हुए ऊर्जा का एहसास, मंत्रों से जो ऊर्जा जागृत हुई, जो ऊर्जा की तरंगें प्रकट हुई, उन तरंगों का साक्षी बनना है। इस अनंत ऊर्जा का एहसास, अनंत ऊर्जा की अनुभूति, बिना किसी क्रिया के, बिना किसी प्रतिक्रिया के अनंत ऊर्जा की अनुभूति, अनंत ऊर्जा की जागृति, अद्भुत ऊर्जा की अनुभूति, उस ऊर्जा का एहसास, मन मंदिर का एहसास और समस्त शक्तियों से प्रार्थना, यह है मेरे परमात्मा, हे मेरे इष्टदेव, हे मेरे गुरुदेव, है ब्रह्मांड के समस्त देवी देवताओं, संत महात्माओं, देवी चेतनाओं, हमने जो कुछ भी किया है, जैसा भी किया है, उसे आप स्वीकार करें और हमारे द्वारा हुई हुई गलतियों को क्षमा करें। आपकी कृपा से सारे संसार में सुख, समृद्धि और आनंद की वर्षा होने लगे। सभी सुखी हों, सभी आनंदित हों। और जब भी हम आपके ध्यान करें तो आप इसी प्रकार ऊर्जा के रूप में हमारे अंदर प्रवाहित हों। हम आप सबको कोटि कोटि नमन करते हैं, कोटि कोटि धन्यवाद करते हैं। और आप अपनी कृपा और आशीर्वाद सदा हमारे ऊपर बनाए रखें। ऐसी प्रार्थना करते हुए आशीर्वाद लें और महसूस करें कि समस्त शक्तियाँ आपके सर पर आशीर्वाद, हाथ रखकर आशीर्वाद दे रही हैं और कह रही हैं कि तथास्तु ऐसा ही होगा। आशीर्वाद को महसूस करते हुए हाथों की उंगलियों में हलचल करें, हथेलियों को रब करें, गर्म करें, आंखों पर लगाएं, चेहरे पर लगाएं और धीरे धीरे आंखें खोलते हुए चेतना में वापस आ जाएं। सभी चेतना में वापस आ जाएं। आप किसी साधक को कुछ कहना है तो कह सकते हैं, किसी का कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं।
किसी साधक का अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं, किसी को कुछ कहना हो तो कह सकते हैं।
गुरुजी प्रणाम।
प्रणाम प्रभु जी।
वापस आना बड़ा मुश्किल लगता है।
परमात्मा की ऊर्जा से जब जुड़ जाते हैं तो ऐसा ही होता है।
आज का जो अनुभव है गुरुजी वो कुछ इस प्रकार था कि ऐसा अनुभव हो रहा था कि अपना शरीर इतना विशाल हो गया है कि नीचे धरती से लेके आकाश लोक तक शरीर का रूप
बहुत बढ़िया, अच्छा है,
बहुत छोटी छोटी दिख रही थी कि सब कुछ छोटा हो गया, इतना विशाल रूप हो गया कि मैं नीचे धरती से लेके जो है आकाश लोक तक शरीर पहुंच गया।
ऊर्जा की अच्छी जागृति है, बहुत बढ़िया। चक्र आपके सभी लगभग एक्टिवेट हैं, इसलिए ऐसी अनुभूतियाँ हो रही हैं। साधना करते समय जो अनुभव होते हैं उससे भी पता चलता है कि आपकी साधना का स्तर क्या है।
अपना जी।
तो अच्छा है, परमात्मा की कृपा, महामाया की कृपा बरस रही है, आनंद लेते रहिए।
जी गुरु जी, आपको आपका भी आशीर्वाद। जी प्रणाम गुरु जी।
सब परमात्मा की कृपा।
ओम।
ओम प्रणाम। और किसी साधक का कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं, किसी को कुछ कहना हो तो कह सकते हैं।